हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा laravel course से रिलेटेड 53 tutorial है और लारावल के इस वीडियो कोर्स में आप सीखने वाले हैं कि कैसे हम ब्लेड टेम्पलेट बना सकते हैं कंपोनेंट की हेल्प से। देखिए, इससे कुछ वीडियोस पहले हमने एक टॉपिक कवर किया था जिसका नाम था ब्लेड टेम्पलेट, जिसके अंदर मैंने आपको रीयूजेबल टेम्पलेट्स बनाने सिखाए थे टेम्पलेट इनहेरिटेंस की हेल्प से। बिल्कुल उसी तरह से हम यहाँ पर components को यूज करके भी रीयूजेबल टेम्पलेट्स बना सकते हैं। यहाँ मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लीजिए हमारे पास यहाँ पे कुछ एक तरीके का वेबसाइट का डिजाइन है, कुछ इस तरह से, जहाँ पर हमारे पास ऊपर हेडर आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा मेन्यू मतलब कि नेविगेशन बार, यहाँ पे साइड बार और नीचे फुटर। अब हम जो ये वेबसाइट बनाने वाले हैं, हर पेज में यही डिजाइन रहने वाला है, सिर्फ चेंज होगा सिर्फ ये वाला व्हाइट पोर्शन जो मतलब कि मेन पेज का कंटेंट होगा। तो इसको हम कंपोनेंट से कैसे बनाएंगे, तो हम इस डिजाइन के लिए एक अलग से एक पेज बना लेंगे, जैसे मान लेते हैं layout.blade.php, और उसके अंदर ये पूरी डिजाइन की HTML हम उसके अंदर प्लेस कर देंगे। अब जितना पार्ट हमने सिर्फ हर पेज में जाके चेंज करना है, मतलब कि जो ये वाला मेन पार्ट है उसके अंदर जाकर हम यहाँ पर सिर्फ एक वेरिएबल पास कर देंगे जिसका नाम है स्लॉट, जो कि हम अपनी पिछली वीडियो में सीख चुके हैं। स्लॉट का मतलब होता है कि हम डायनेमिकली अपने कंपोनेंट में बहुत सारे HTML के टैग पास कर सकते हैं। अब जब भी मैं इस पूरे लेआउट जो हमारा कंपोनेंट है इसको किसी पेज में यूज करना चाहता हूँ, मान लेते हैं कि हमारे पास एक पेज है होम पेज, तो उसके अंदर जब मैं ब्लेड टेम्पलेट के अंदर उसका कोड करने लगूंगा तो सबसे पहले मुझे अपने कंपोनेंट का टैग लगाना है कुछ इस तरह से, एक्स हाइफन लेआउट। जैसा कि हम अपनी पिछली वीडियोस में देख चुके हैं, जब भी हम कंपोनेंट को यूज करना चाहते हैं तो हम लिखते हैं एक्स हाइफन लेआउट और उसका यहाँ पे आ जाएगा एंड, और इसके बीच में हम वो HTML पास करेंगे जो हमने स्लॉट वाले एरिया में पास करनी है। तो मान लेते हैं कि जैसे मैंने यहाँ पर एक हेडिंग पास कर दी, अब यही हेडिंग हमारे ये जो स्लॉट का एरिया है यहाँ पर शो होने लग जाएगी। बिल्कुल इसी तरह से अगर मैं एक पेज और बनाना चाहता हूँ, मान लेते हैं हमारे पास एक अबाउट अस का पेज है, तो मैंने उसके लिए भी एक ब्लेड टेम्पलेट फाइल बना ली है about.blade.php, और उसके अंदर भी जाकर मैं इसी कंपोनेंट को यूज कर लूंगा और इसके अंदर जो भी मुझे अपनी HTML पास करनी है, जैसे मान लेते हैं मैंने हेडिंग पास कर दी अबाउट पेज, तो वो हमारी इसी स्लॉट वाले एरिया में पास हो जाएगी। तो इसका फायदा क्या है, हमें बार बार ये हेडर की, मेन्यू की, साइड बार और नीचे फुटर की HTML को हर पेज में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये अब शुरू करते हैं प्रैक्टिकल, और वहां पर मैं आपको एक इजी एग्जांपल से समझाता हूं कि हम रीयूजेबल टेम्पलेट कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने वेब ब्राउजर के अंदर एक प्रोजेक्ट ओपन करके रखा है जिसको हम अपनी पिछली वीडियो में कंप्लीट भी कर चुके हैं, जिसका नाम था एलोक्वेंट क्रूड। तो ये क्रूड सिस्टम है पूरा, जहां पर हम एक यूजर का डाटा ऐड कर सकते हैं, उसका यूजर का पूरा डाटा हम यहाँ पर व्यू भी कर सकते हैं। अगर सिंगल यूजर का डाटा देखना तो इस व्यू बटन पर क्लिक कर सकते हैं, और अपडेट करने के लिए भी अलग से एक पेज है जहां पे जाके हम उसे अपडेट कर सकते हैं, और यहीं से हम यूजर के डाटा को डिलीट भी कर सकते हैं। अब ये जितने अलग अलग पेजेस हैं इन सब में एक चीज कॉमन है, ऊपर का जो ये हेडर आ रहा है और यहाँ पर जो ये टाइटल बार आ रहा है, सिर्फ अंदर का टाइटल ही चेंज होता है, बस ये लाइट येलो कलर का जो बार है ये सेम रहता है। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ। ये होम पेज में तो शो हो ही रहा है। मैं जाता हूँ ऐड न्यू पेज पे और यहाँ पर भी देखिए ये हेडर आ रहा है और यहाँ पर ये पेज का टाइटल शो हो रहा है। इसके बाद मैं व्यू पेज पे जाता हूँ और यहाँ पर भी देख सकते हैं आप कि यहाँ पर ये डाटा जो शो हो रहा है इसमें हेडर और ये टाइटल बार सेम आ रहा है। बिल्कुल इसी तरह से अपडेट के पेज में भी यहाँ पर भी ये हेडर और ये टाइटल बार सेम शो हो रहा है, सिर्फ टाइटल ही यहाँ पर चेंज हुआ है। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं सबसे पहले आपको इसकी एचटीएमएल दिखाता हूँ, फिर हम उसको छोटा करेंगे अपने कंपोनेंट की हेल्प से। यहाँ देखिए वेब एडिटर मैंने ओपन कर लिया और यहाँ पर मैंने अपना प्रोजेक्ट भी ओपन कर लिया जिसका नाम मैंने रखा है क्रूड हाइफन कंपोनेंट। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमने अलग अलग से ब्लेड टेम्पलेट फाइल बना रखी है सब में सेम ही कोड है। देखिए मैंने चार फाइल्स बनाई है, होम पेज की फाइल है, ऐड यूजर, अपडेट यूजर और व्यू यूजर। मैं आपको सारी फाइल्स ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये सबसे पहली होम पेज की फाइल है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ऊपर का जो एचटीएमएल का कोड है, हेड पार्ट है, और नीचे ये हमारा टाइटल बार आ रहा है और ये देखिए यहाँ पर ये हमारा पेज टाइटल भी आ रहा है। ये लगभग कोड सब पेज में आपको सेम मिलेगा। अब मैं आपको सेकंड पेज दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर भी ये सेम हेडर आ रहा है, यही टाइटल बार जो हेडिंग पार्ट है मेन, और उसके नीचे पेज टाइटल। अपडेट के पेज में भी ऐसे ही है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर व्यू यूजर का जो पेज है उसमें भी सेम ही कोड हमने किया हुआ है, आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पर सिर्फ टाइटल ही चेंज हो रहा है हर पेज में, बाकी अपर वाला पार्ट सेम ही है। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये कोड हमें बार बार ना लिखना पड़े। इसके लिए हम एक रीयूजेबल टेम्पलेट बना लें और इस कोड को बहुत छोटा कर दें। तो उसके लिए देखिए मैं सबसे पहले अपनी टर्मिनल की कमांड ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर जाकर एक कंपोनेंट बना लेता हूँ। तो कमांड आएगी PHP artisan make component और कंपोनेंट का नाम है लेआउट। ये देखिए कंपोनेंट क्रिएट हो चुका है। बिल्कुल इसी तरह से मैं एक कंपोनेंट और बना लेता हूँ फॉर्म के लिए। आपने अभी देखा कि ऐड न्यू यूजर का जो पेज है उसमें भी एक फॉर्म आ रहा है, अपडेट यूजर के पेज में भी एक फॉर्म आ रहा है। तो मैं चाहता हूँ कि वो फॉर्म भी हमें बार बार क्रिएट ना करना पड़े। जैसे कि हम अपनी पिछली वीडियो में देख चुके हैं रीयूजेबल फॉर्म कैसे बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही हम एक फॉर्म यहाँ पर भी क्रिएट करने वाले हैं। तो कमांड सेम ही है, बस यहाँ पर कंपोनेंट का नाम चेंज हो जाएगा, उसका नाम मैं रख देता हूँ फॉर्म। ये देखिए दोनों कंपोनेंट्स रेडी हो चुके हैं। ये देखिए ये हमारी व्यू की फाइल है, इसके अंदर हमारे ये दोनों कंपोनेंट्स आ चुके हैं, फॉर्म और लेआउट। मैं सबसे पहले लेआउट blade dot P H P file को ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे जाके सबसे पहले मुझे क्या करना है, मैं यहाँ पर जो हर पेज में कॉमन एचटीएमएल रखना चाहता हूँ उसको प्लेस कर देता हूँ। तो मैं कैसे करूँगा, सबसे पहले मैं होम पेज पे जाता हूँ और यहाँ पे जाके ये पूरा डॉक से लेकर ये यहाँ पर पेज की हेडिंग आ रही है और नीचे ये हमारे पास एक मैसेज बॉक्स भी आ रहा है, ये भी मैं यहाँ से उठा लेता हूँ। और उसके बाद ये हमारा रो और कॉल की क्लास आ रही है, इसको भी मैं यहीं से कट कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने इसे यहाँ से कट कर लिया। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ अपनी लेआउट फाइल में और यहाँ पे जाके इसे पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, इसके बाद मैं नीचे जाता हूँ जहाँ पर ही हमारे टेबल का एंड हो रहा है और ये पेजिनेशन आ रही है। इसके बाद ये जितना भी डिव का काम है और ये हमारे टैग्स क्लोज हो रहे हैं, बॉडी टैग और एचटीएमएल टैग, इसको भी यहाँ से कट कर लेता हूँ और यहाँ जाके पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, अब ये हमारा पूरा कॉमन टेम्पलेट बन चुका है। अब जो मेन पार्ट है जहां पर हमारा मेन पेज का कंटेंट आना है, यहाँ पे जाके मैं पास कर देता हूँ स्लॉट को। अब स्लॉट क्या होता है ये हम अपनी पिछली वीडियो में देख चुके हैं। इसका मतलब है कि यहाँ पर डायनेमिक एचटीएमएल पास करेगा यूजर। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, जो मेरा ये मेन होम पेज है यहाँ पर जाकर मैं अपना कंपोनेंट को यूज कर लेता हूँ। तो कंपोनेंट का नाम है एक्स हाइफन लेआउट। ये देखिए, अब जो ये लेआउट का एंड हो रहा है इसको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और इसको बिल्कुल एंड में जाकर यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ। और ये सारी एचटीएमएल इसके अंदर मैंने पास कर दी है। तो ये एचटीएमएल कहाँ से प्लेस हो जाएगी, ये प्लेस हो जाएगी स्लॉट वाले एरिया में। तो ये हमारा होम पेज का काम कंप्लीट हो चुका है। अब बिल्कुल इसी तरह से मैं अपने ऐड यूजर ब्लेड वाली फाइल के अंदर आ जाता हूँ और यहाँ पर भी जो ये कॉल 8 से ऊपर जितना भी कोड है इस सबको रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर अपना कंपोनेंट यूज कर लेता हूँ लेआउट, और यहाँ पर इसे कट किया और नीचे जहाँ पर ये हमारे फॉर्म का एंड हो रहा है इसके बाद यहाँ पर अपना टैग को क्लोज कर देता हूँ, कंपोनेंट टैग को। ये देखिए, यहाँ थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर लेता हूँ। ये देखिए, आप देख रहे हैं कि इस पेज का कोड कितना कम हो गया क्योंकि मैं यहाँ पर कंपोनेंट को यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। बिल्कुल इसी तरह से नेक्स्ट पेज जो हमारा है अपडेट यूजर, यहाँ पर भी यही काम करना है मुझे। ये देखिए, ये अपडेट यूजर का भी पेज पूरा सेट हो चुका है। इसके बाद लास्ट पेज रह गया हमारा व्यू यूजर का, जहां पर हम सिंगल यूजर का डाटा देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी इसको रिमूव कर देता हूँ कॉल एट क्लास तक और इसका एंड टैग को यहाँ से कट करके यहाँ पर प्लेस कर दिया और ऊपर वाले सारे कोड की फॉर्मेटिंग कर दी। ये देखिए, अब ये हमारे जितने भी चार पेजेस थे ये सारे सेट हो चुके हैं और हमारा पूरा जो कंपोनेंट का यूज़ है, मतलब कि जो हमने रीयूजेबल टेम्पलेट बनाया था उसका हर पेज में जाके यूज़ भी कर लिया है। और ये किया कैसे, इसके लिए मैंने यहाँ पर अपना ये रीयूजेबल टेम्पलेट बना लिया है और इसके अंदर बस स्लॉट एरिया में जहां पर मेन कंटेंट चेंज होना था उसको बस यहाँ पे पास कर दिया स्लॉट। यहाँ पर एक चीज और भी चेंज होनी है, वो है यहाँ पर हर पेज की हेडिंग चेंज होगी। तो उसके लिए मैं यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ जिसकी वैल्यू यूजर डायनेमिकली सेंड करेगा। इसका नाम मैं ले लेता हूँ टाइटल। आप कोई भी नेम ले सकते हैं, आपकी मर्जी है। और यहाँ पर एक कंडीशन भी लगा देता हूँ, अगर यूजर ने इसकी वैल्यू सेंड की है तो तो यहीं सेट हो जाएगी, अगर यूजर इसकी वैल्यू सेंड नहीं करता तब यहाँ पर एक डिफॉल्ट वैल्यू लग जाए क्रूड कंपोनेंट। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब इसकी वैल्यू मेरे को सेट कैसे करनी है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, सबसे पहले मैं यहाँ पर जाता हूँ अपने एक्स स्लॉट में, सबसे ऊपर टॉप में, और यहाँ पर एक टैग ले लेता हूँ जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ एक्स हाइफन स्लॉट। ये देखिए, ये एक्स हाइफन स्लॉट क्या होता है ये हम अपनी पिछली वीडियो में देख चुके हैं। जो भी एक्स्ट्रा हमें पैरामीटर यहाँ पर पास करने होते हैं वो हम इसी टैग की हेल्प से यहाँ पर पास कर सकते हैं। यहाँ पर हमें इस एक्स स्लॉट का नाम भी देना होता है, तो इसका नाम मैं रख देता हूँ टाइटल। नीचे से टाइटल मैं रिमूव कर देता हूँ। ये देखिए, अब इसके बाद मैं जो इस पेज का टाइटल रखना चाहता हूँ वो मैं रख देता हूँ। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ऑल यूजर्स डाटा। तो मैं अब क्या करता हूँ, इस टैग को कॉपी कर लेता हूँ और इसको बाकी के जो हमारे पेजेस हैं उसमें भी जाकर प्लेस कर देता हूँ। यहाँ पर लिख देता हूँ ऐड न्यू यूजर, यहाँ लिख देता हूँ अपडेट यूजर, ये अपडेट वाला पेज है। और इसके बाद हमारा व्यू का पेज रह गया और यहाँ पे लिख देता हूँ यूजर्स डिटेल। ये देखिए, अब ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। एक बार मैं आपको ब्राउजर में जाके चेक कराता हूँ। देखिए, मैं यहाँ पर आया, पेज को रिफ्रेश किया और ये देखिए अभी भी सब कुछ प्रॉपर चल रहा है। पहले मैं पेजिनेशन चेक कराता हूँ। ये देखिए, पेजिनेशन भी प्रॉपर वर्क कर रही है। मैं एक सिंगल यूजर का डाटा आपको शो कराता हूँ। ये देखिए, मैं बैक करता हूँ, मैं यहाँ पर अपडेट पे क्लिक करता हूँ और देखिए यहाँ पर भी लिखा आ रहा है अपडेट यूजर। अब ये जो हेडिंग है और ये यूजर का जो टाइटल है, जो ये वाला पार्ट है, अब ये कॉमन फाइल से आ रहा है। बिल्कुल इसी तरह से ऐड न्यू यूजर का जो पेज है इसको भी मैं आपको चेक कराता हूँ। ये देखिए, अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमारे फॉर्म्स हैं, देखिए ऐड न्यू यूजर का जो पेज है, यहाँ पर हमने एक फॉर्म टैग लिया हुआ है। तो मैं चाहता हूँ कि उसमें भी हमारा कोड काफी कम हो जाए। मैं एक बार आपको कोड चेक कराता हूँ, फिर हम उसके बाद उसका भी एक कंपोनेंट बनाएंगे। देखिए सबसे पहले मैं जाता हूँ ऐड यूजर वाली ब्लेड फाइल में। ये देखिए, अब यहाँ देखिए हमने एक फॉर्म टैग लिया है, यहाँ पे एक्शन पास किया है और यहाँ पर मैंने मेथड भी पास किया है और इसके बाद मैंने C S R F token भी पास किया है। अब ये जहां जहां पर भी फॉर्म आ रहे होंगे ये सेम प्रोसेस मैंने कर रखा है। देखिए जैसे अपडेट के पेज में मैंने काम कुछ एक्स्ट्रा किया होगा, यहाँ पर देखिए मैंने एक मेथड एक्स्ट्रा पास किया पुट, क्योंकि लारावेल में जब भी हम अपडेट करना चाहते हैं डाटा को तो हमें अपडेट के लिए यहाँ पर मेथड लेना होता है पुट, मगर ऊपर फॉर्म में लिखना होता है पोस्ट। और बिल्कुल इसी तरह से अगर मैं यूजर के डाटा को डिलीट करना चाहता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ, उसके लिए भी मैंने यहाँ पर एक फॉर्म टैग लिया होगा। ये देखिए अब इसके अंदर भी एक मेथड आ रहा है पोस्ट, मगर यहाँ पर मेथड यूज किया डिलीट। अब इसका हम एक कंपोनेंट बना लेते हैं। कंपोनेंट का कोड बिल्कुल वैसे रहेगा जैसे कि हम अपनी पिछली वीडियो में देख चुके हैं। तो यहाँ से मैं ये जो डिफॉल्ट टैग है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर जो मैं कोड करने वाला हूँ ये मैं अपनी पिछली वीडियो में जो मैंने कोड किया था वहीं से मैं कॉपी कर लेता हूँ। ये देखिए, ये हमने अपनी पिछली वीडियो में एक फॉर्म करके एक कंपोनेंट क्रिएट किया था, तो वहीं से मैं ये सारा कोड कॉपी कर रहा हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ से इसे कॉपी कर लिया, मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर मैंने इसे पेस्ट कर दिया। मैं इस कोड को एक बार आपको दोबारा से समझा देता हूँ। यहाँ देखिए सबसे पहले मैं ऊपर दो प्रॉप्स लिए हैं, प्रॉप्स मतलब प्रॉपर्टीज। तो मैंने आपको समझाया था इसके लिए मैं एरे की फॉर्म में यहाँ पर दो नेम लेने होते हैं, एक एक्शन और एक मेथड। इसको मैंने क्यों लिया है, क्योंकि यहाँ पर मैं डायनेमिक वैल्यू लेना चाहता हूँ एक्शन की और मेथड की। तो ये इसी नाम के जो मैंने दो वेरिएबल्स भी बनाए हैं, यहाँ पर देखिए एक्शन और मेथड। और बिल्कुल इसी के साथ मैंने यहाँ पर कंडीशन भी चेक की है, अगर यूजर जो है वो मेथड की वैल्यू गेट रखता है तब वहां पर रिटर्न हो जाएगा गेट, मतलब कि मेथड की वैल्यू सेट हो जाएगी गेट। अगर यूजर ने पोस्ट सेट किया है या कुछ और सेट किया है, मतलब कि पुट किया है या डिलीट किया है, अगर वो गेट नहीं है तब यहाँ पर फॉर्म के अंदर मेथड की वैल्यू सेट हो जाएगी पोस्ट। इसके बाद अगर यूजर इस फॉर्म पे कोई आईडी या क्लास लगाना चाहता है तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एट्रीब्यूट्स नाम का भी एक वेरिएबल पास कर रखा है और इसी के अंदर मैंने C S R F token भी पास किया है और यहीं पर मैंने एक मेथड नाम का भी डायरेक्टिव को यूज किया जो ब्लेड टेम्पलेट की डायरेक्टिव होती है मेथड, जिसके अंदर हम पुट और डिलीट का बेसिकली यूज करते हैं। इससे पहले इस, यहाँ पर मैंने एक कंडीशन भी लगाई है अनलेस, मतलब कि जो यूजर ने यहाँ से मेथड पास किया है अगर वो पुट है या डिलीट है तो ये चेक करेगा क्या वो गेट और पोस्ट तो नहीं है। अगर ये दोनों में से कोई वैल्यू नहीं है तब ये इसके अंदर आएगा और यहाँ पर पास कर देगा पुट या डिलीट। और इसके बाद जो फॉर्म का एक्स्ट्रा डाटा है जो हमने यहाँ पर फॉर्म की फील्ड्स पास करी हैं वो करी यहाँ पर स्लॉट में। तो ये हमारा पूरा कंपोनेंट रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब इसको यूज कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ add user dot blade file में। ये देखिए अब यहाँ पर मैंने ये फॉर्म को यूज कर रखा है। तो यहाँ पर फॉर्म की जगह मैं ले लेता हूँ एक्स हाइफन फॉर्म।
और यहाँ से यही टैग कॉपी करके बिल्कुल एंड में जाके यहाँ पर भी पास कर देता हूँ एक्स हाइफन फॉर्म। अब यहाँ पर ये C S R F token pass करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये कंपोनेंट से आ रहा है, और यहाँ पर ये मेथड पोस्ट भी पास करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये मैंने डिफ़ॉल्ट वैल्यू रखी हुई है। मैं एक बार आपको दोबारा से दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा कंपोनेंट है, यहाँ पर मेथड की डिफ़ॉल्ट वैल्यू मैंने सेट की हुई है पोस्ट। अगर यूजर कुछ भी सेट नहीं करेगा तो यहाँ आ जाएगा पोस्ट। तो ये हमारा कंपोनेंट जो एक्स फॉर्म है उसको मैंने यहाँ पे यूज कर लिया। यहाँ पर मैं एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ। देखिए ये हमारा सबसे पहला कंपोनेंट था। आप एक कंपोनेंट के अंदर दूसरा कंपोनेंट भी यूज कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से मैं इस पेज में आया और यहाँ पर लिखता हूँ एक्स हाइफन फॉर्म। यहाँ से ये दोनों चीज़ें हटा देता हूँ, C S R F token और पुट मेथड। बस यहाँ पर मेथड की जगह पर मैं लिख दूंगा पुट, और नीचे जो ये एक्स हाइफन फॉर्म है इसका मैं एंड भी कर देता हूँ। ये देखिए तो हमारा ये अपडेट यूजर वाली फाइल का भी काम हो चुका है। अब इसके बाद डिलीट बटन के लिए भी जो मैंने फॉर्म क्रिएट किया है उस पर भी काम कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ से C S R F token मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर फॉर्म की जगह मैं लिख लेता हूँ एक्स फॉर्म, और ये एक्शन एज इट इज़ रहेगा जो यूजर सेंड करेगा, और यहाँ पर मेथड की जगह मैं लिख देता हूँ डिलीट। ये देखिए ये आपको कैपिटल लेटर में ही पास करना है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा फॉर्म कितना कम हो चुका है और जो हमारे कोड की कॉम्प्लेक्सिटी है वो बिल्कुल खत्म सी हो चुकी है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। मैं यहाँ पर आया अपने वेब ब्राउजर में बैक जाता हूँ। ये देखिए मैं पेज को रिफ्रेश करता हूँ। अब सबसे पहले मैं किसी यूजर के डाटा को डिलीट करके दिखाता हूँ। ये फोर्थ नंबर पे आ रहा है शाहिद कपूर, मैं इसको डिलीट करता हूँ और ये देखिए अब थ्री के बाद सीधा फाइव आ रहा है। फोर नंबर का जो यूजर है वो डिलीट हो चुका है। मैं इस डाटा को अपडेट भी करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आ रहा है Sallu dot email dot com, इसको मैं करेक्ट कर लेता हूँ, अपडेट, और यहाँ लिख देता हूँ सलमान। ये देखिए यहाँ पर ईमेल जो है अपडेट हो चुकी है, मतलब कि हमारा अपडेट का जो पेज है वो भी प्रॉपर चल रहा है। और इसके बाद लास्ट में जो हमारा ऐड यूजर का पेज है इसको भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक नया यूजर का डाटा ऐड किया है, यहाँ पर मैंने सेव किया और ये देखिए यहाँ पर लास्ट में अगर मैं जाऊंगा, ये देखिए लास्ट नंबर पे यहाँ पर दीपिका नाम से एक नया यूजर भी ऐड हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारा जो पूरा पेज है, मतलब कि पूरा क्रूड सिस्टम है, प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और इसके लिए हमने किया क्या है, हमने यहाँ पर दो कंपोनेंट्स क्रिएट किए हैं। एक है हमारा फॉर्म का कंपोनेंट, जिसके अंदर अब यूजर को ये मेथड वगैरह एक्स्ट्रा और ये C S R F token pass करने की कोई ज़रूरत नहीं है और ये मेथड भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये कोड उसका कम हो चुका है।
और जो इस पूरी वेबसाइट का जो लेआउट है उसके लिए हमने अलग से कंपोनेंट बनाया था जिसका नाम है layout dot blade dot P H P. अब यहीं पर हमारी बूटस्ट्रैप की सीएसएस की फाइल इंक्लूड हो रही है सिर्फ एक ही पेज में। अगर हमें यहीं पर कोई और सीएसएस भी लगानी है तो सिर्फ एक ही पेज के अंदर उसका लिंक पास करना पड़ेगा। और अगर इस पूरे प्रोजेक्ट में जावास्क्रिप्ट भी लगानी है तो वो भी इसी पेज में यहाँ पर हमारे को उसकी फाइल को इंक्लूड करना पड़ेगा। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर हम रीयूजेबल टेम्पलेट बना लेते हैं तो हमारा कोड कितना कम हो जाता है। सिर्फ इसी पार्ट का हमारे को जो कंटेंट है अलग अलग पेज में जाके सिर्फ पास करना है। तो ये था हमारा इस वीडियो का tutorial.
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.